Welcome to real team SSC students. आज हम करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपकी जीडी में पूछे जा रहे हैं। ये रहा पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। जी सेवन की स्थापना कब हुई थी? स्टूडेंट्स आपको प्रत्येक क्वेश्चन के लिए मिलेंगे फाइव सेकेंड। उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ नब्बे। जी सेवन की स्थापना कब हुई थी? इसका उत्तर है उन्नीस सौ पचहत्तर को जी सेवन की स्थापना हुई थी। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। ये विश्व की सात सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला संगठन है। मुख्यालय वह देश होता है जो इस संगठन की मेजबानी करता है। कौन सा देश होता है? वह देश होता है जो इस संगठन की मेजबानी करता है। ये विश्व की सात सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला संगठन है। सवाल नंबर दो, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? इसका उत्तर आपको बताना है। किसी का आंसर पता है तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। उन्नीस सौ पैंतालीस, उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ साठ। इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, उन्नीस सौ पैंतालीस को अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना हुई थी। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। इसमें न्यायाधीशों की संख्या पंद्रह होती है। इन न्यायाधीशों को लघु संसद के द्वारा चुना जाता है। किसके द्वारा चुना जाता है? लघु संसद। विश्व की संसद किसे कहते हैं? यूएनओ, संयुक्त राष्ट्र संघ, जिनका कार्यकाल नौ वर्ष का होता है। आसियान की स्थापना कब हुई? आठ अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को आसियान की स्थापना हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? जकार्ता, इंडोनेशिया। बारह जनवरी शिफ्ट नंबर दो में पूछा गया था। सार्क की स्थापना कब हुई? सार्क की स्थापना दोस्तों आठ दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी को हुई थी। सोलह जनवरी शिफ्ट नंबर फोर में पूछा गया था। कहाँ पर है मुख्यालय? काठमांडू, नेपाल। माउंट किलिमंजारो अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी जो दोस्तों तंजानिया में स्थित है। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? माउंट किलिमंजारो। कहाँ पर है? तंजानिया। माउंट एवरेस्ट कहाँ पर है? नेपाल। विश्व की सबसे ऊंची चोटी है। इसकी ऊंचाई है आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस। कहाँ पर स्थित है? नेपाल। इसे दोस्तों सागर माथा के नाम से भी जाना जाता है। माउंट एल्ब्रुस यूरोप की सबसे ऊंची चोटी, यूरोप की सबसे ऊंची चोटी माउंट एल्ब्रुस है। के टू कहाँ पर है दोस्तों? पर्वत श्रेणी काराकोरम कहाँ पर है? लद्दाख। स्टूडेंट्स ये तो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके जीडी के लिए और भी ज़्यादा यूजफुल हैं। इसी के साथ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, दोस्तों में शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।